नमस्कार, दबाव न प्रभाव हमारे निष्पक्ष डिजिटल प्लेटफॉर्म Dainiksathi में आपका स्वागत है। सवा दो साल में मनोहर कैबिनेट का पहला विस्तार, सीएम बोले जेजेपी से देवेंद्र बबली और बीजेपी से कमल गुप्ता मंत्री बनेंगे, शाम चार बजे लेंगे शपथ। राज्यपाल दो नए मंत्रियों को दिलाएँगे शपथ, मुख्यमंत्री और डिप्टी सीएम रहेंगे मौजूद, कोरोना प्रोटोकॉल का होगा पूरा पालन। अब खबर विस्तार से। हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने हरियाणा निवास में मंगलवार को कहा कि मंत्रिमंडल विस्तार का सस्पेंस खत्म किया जा रहा है। मंगलवार शाम को चार बजे मंत्रिमंडल का विस्तार किया जाएगा। टोहाना के जेजेपी विधायक देवेंद्र बबली कैबिनेट और हिसार के बीजेपी विधायक डॉक्टर कमल गुप्ता को राज्य मंत्री बनाया जाएगा। राज्यपाल दोनों को पद एवं गोपनीयता की शपथ दिलाएँगे। हालाँकि इन दोनों के नाम सोमवार को ही तय हो गए थे। सीएम की घोषणा के बाद उन चर्चाओं पर विराम लग गया जिनमें मंत्रिमंडल में कुछ मंत्रियों की छुट्टी होने की चर्चा हो रही थी। चौदह में ये हैं जाति समीकरण। हरियाणा मंत्रिमंडल विस्तार में जातीय समीकरण को ध्यान में रखा गया है। कमल गुप्ता अग्रवाल समाज से हैं। सरकार में भाजपा के आठ विधायकों के होने के बावजूद भी कोई वैश्य समाज से विधायक नहीं था, इसलिए उन्हें राज्य मंत्री बनाया जा रहा है। सरकार के नए दोनों विधायकों के मंत्री बनने के बाद सीएम और डिप्टी सीएम सहित चौदह में से दो पंजाबी, पाँच जाट मंत्री, दो दलित, एक वैश्य, एक ब्राह्मण, एक यादव, एक गुर्जर व एक सिख समाज से मंत्री शामिल है। जजपा में से तीन में से दो जाट और एक दलित समाज मंत्री हो जाएगा, जबकि विधानसभा अध्यक्ष अग्रवाल और डिप्टी स्पीकर रणवीर गंगवा प्रजापति समाज से हैं। अभी दो ही कुर्सी खाली। हरियाणा में नब्बे विधायकों वाली विधानसभा में मुख्यमंत्री के अलावा तेरह मंत्री बनाए जा सकते हैं। अभी भाजपा के आठ और जजपा से डिप्टी सीएम दुष्यंत चौटाला के साथ अनूप धानक मंत्री हैं। बिजली मंत्री रणजीत चौटाला निर्दलीय हैं। ऐसी स्थिति में केवल दो और विधायकों को ही हरी झंडी मिल सकती है। हालाँकि दोनों पार्टियों के नाम लगभग तय हो चुके हैं, लेकिन फिर भी अंतिम मौके पर विधायक गोटी फिट करने में जुटे हैं। सबसे ज्यादा जोर भाजपा के डॉक्टर कमल गुप्ता का लगा है। भाजपा में तीन अन्य नामों पर भी चर्चा है। अभी इनके पास है पावर। भाजपा के मनोहर लाल मुख्यमंत्री कुर्सी पर हैं तो जजपा के दुष्यंत चौटाला डिप्टी सीएम हैं। इनके अलावा दस मंत्री हैं। जजपा से अनूप धानक मंत्री बने हैं। भाजपा से अनिल विज, कंवरपाल गुर्जर, मूलचंद शर्मा, संदीप सिंह, ओम प्रकाश यादव, जेपी दलाल, डॉक्टर बनवारी लाल, कमलेश ढांडा को मंत्री की कुर्सी मिली हुई है। निर्दलीय रणजीत सिंह चौटाला भी मंत्री हैं।
जजपा से बबली ही क्यों? बबली के मंत्री बनने के पीछे कहा जा रहा है कि वे पूर्व सीएम भूपेंद्र सिंह हुड्डा के बाद सबसे ज्यादा वोटों से जीते हैं। भाजपा के प्रदेशाध्यक्ष सुभाष बराला को हराकर विधानसभा आए हैं। कांग्रेस छोड़कर जजपा में शामिल होने की उनकी शर्तें भी रही हैं। साथ ही बगावती तेवर दिखा चुके हैं। जजपा के प्रदेशाध्यक्ष निशान सिंह को उनके लिए टिकट की दावेदारी छोड़नी पड़ी। जजपा में अब बगावत का खतरा है तो केवल देवेंद्र बबली की तरफ से ही है। ऐसे में उनको खुश रखने के लिए मंत्री बनाना जरूरी था। वैश्य समाज की मंत्री पद पर दावेदारी। भाजपा के कोटे से मंत्री का पद वैश्य समाज को दिया जा रहा है। इस समाज के आठ विधायक हैं, लेकिन मंत्री कोई नहीं है। समाज के ज्ञानचंद गुप्ता विधानसभा स्पीकर जरूर हैं। ऐसे में मंत्री पद पर समाज की दावेदारी पक्की है। यह वर्ग भाजपा का परंपरागत वोट बैंक भी माना जा रहा है। मंत्रिमंडल विस्तार में हिसार के विधायक डॉक्टर कमल गुप्ता और पंचकुला विधायक एवं स्पीकर ज्ञानचंद गुप्ता के नामों की भी चर्चा थी। अब सीएम ने कमल गुप्ता का नाम घोषित कर दिया है। इससे अब ज्ञानचंद गुप्ता विधानसभा स्पीकर बने रहेंगे। ज्ञानचंद गुप्ता को मंत्री बनाया जा सकता है। हालांकि इसकी संभावना कम थी, क्योंकि भाजपा के कोटे से राज्य मंत्री की कुर्सी है। उनका स्पीकर का पद कैबिनेट मंत्री के बराबर है। ऐसे में डॉक्टर कमल गुप्ता ही मंत्री पद के पक्के दावेदार थे। वे दूसरी बार विधायक बने हैं। सरकार के गठबंधन के समय भी उनका मंत्री बनना पक्का मानकर मिठाई तक बांट दी गई थी, लेकिन अंत समय में उनका नाम काट दिया गया था। यदि आप चाहते हैं देश प्रदेश अपने शहर व गांव की तमाम निष्पक्ष खबरों को देखना तो हमारे डिजिटल प्लेटफॉर्म Dainik Sathi को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।